सोशल मीडिया पर एक पोस्ट वायरल हुई जिसमें कहा गया कि rishabh pant ने इस सप्ताह की शुरुआत में अपने मैनेजर के माध्यम से rcb से संपर्क किया क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्हें वहां एक कप्तान की जरूरत है, लेकिन rcb के मैनेजमेंट ने मना कर दिया। फिर कहा गया कि विराट भारतीय टीम में अपनी पॉलिटिक्स के कारण pant को rcb में नहीं चाहते हैं, लेकिन rishabh pant ने सामने आकर ऑफिशियली रूप से कहा कि यह फर्जी खबर है। आप लोग सोशल मीडिया पर इतनी फर्जी खबरें क्यों फैलाते हैं? समझदार बनो दोस्तों, बिना वजह झूठा माहौल न बनाएं। ये पहली बार नहीं है और आखिरी भी नहीं होगा, लेकिन मुझे ये कहना था, कृपया अपने सोर्सेस से हमेशा दोबारा जांच करें। हर दिन ये बदतर होता जा रहा है। बाकी आप लोगों पर निर्भर है और मैं ये उन लोगों को बता रहा हूँ जो गलत सूचना फैला रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो कृपया लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।